ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
आदिवासी लोग हैं, अब जंगल में जाने नहीं देते हैं। जंगल गाय भैंस से वो भी कहाँ ले जाएं चुगाने के लिए।
अच्छा, अब आपको जंगल में जाने का अधिकार ले लिया?
नहीं नहीं, अधिकार कोई नहीं हमारा है।
सरकार की बात करें तो 5 सालों में सुधार की बात तो गुंजाइश है नहीं कहीं।
नहीं है।
यहाँ पर कोई भी ऐसा एक काम ऐसा नहीं दिखाई पड़ रहा है कि आपको, शायद आप भी चल के आए हैं, आपको एक भी काम ऐसा नहीं दिखा हो कि विकास के नाम पे कुछ हुआ हो।
लोग भी किसान हैं, आपको कैसा लगता है जब इस तरह की चीज़ सामने आती है कि किसानों के ऊपर गाड़ी चला दी या?
अरे क्या अच्छा है, कुछ ना है, बुरा ही लागत है। अरे किसी इंसान के दबाए जाना कोई ठीक बात थोड़ी है।
हमारे क्षेत्र में ज़्यादातर साइकिल साइकिल चिल्लात हैं।
साइकिल साइकिल चल रहा था।
हाँ।
CCA चुनावी चर्चा में आपका स्वागत है। हम अभी lakhimpur kheri की palia vidhan sabha में हैं और palia vidhan sabha में अगर आप आएंगे तो यहाँ का मशहूर दुधवा नेशनल पार्क, जहाँ पर देश भर से लोग यहाँ पर जंगल सफारियों के लिए आते हैं, जानवरों को देखने के लिए, जंगल को देखने के लिए आते हैं। और इसी जंगल के अंदर बिल्कुल नेपाल बॉर्डर से कुछ 5 किलोमीटर ही दूर यहाँ पर थारू समाज, जो एक आदिवासी समाज है, यहाँ पर लगभग 30,000 लोग यहाँ पर रहते हैं थारू समाज के। थारू समाज की कई दिक्कतें पिछली सरकारों में भी रही है, शायद इस सरकार में भी रही है। क्या सरकार थारू समाज की इन दिक्कतों पर गौर कर पाई है? क्या आदिवासी समाज, क्योंकि आदिवासियों के बहुत सारे मुद्दे हैं जो सरकार दर सरकार पर बार बार उठते रहते हैं। आइए यहाँ थारू समाज के लोगों से बात करते हैं, पूछते हैं कि इस सरकार के बारे में उनका क्या कहना था। जी साहब, आपका नाम?
कन्हैयालाल
कन्हैयालाल। कन्हैयालाल साहब, ये गांव का क्या नाम है हमारे?
पुरैना।
पुरैना गांव। कन्हैयालाल साहब, यहाँ बताइए, थारू समाज के ज़्यादातर लोग जो यहाँ रहते हैं क्या काम करते हैं?
या सब ये किसानी काम कर रहे हैं।
अच्छा, ज़मीनें कितनी हैं?
ये ज़मीन में कोई कोई 2 बीघा है, कोई 2 एकड़ है, कोई 3 एकड़ है, बस ऐसे है, ऐसे है।
हाँ, ऐसे है। तो ज़मीनी आप कह रहे हैं खेती ही करते हैं, मजदूरी भी करते हैं?
हाँ, तो क्या करें सर।
नहीं, मैं पूछ रहा हूँ मजदूरी भी करते हैं?
हाँ हाँ, मजदूरी भी करते हैं।
अच्छा, तो खेती में क्या अब नहीं चल पा रहा है इस तरह से आपका खर्चा, क्यों मजदूरी करते हैं लोग?
हाँ, तो सर क्या करें, मजदूरी खर्चा नहीं चलता है, महंगाई इतनी बढ़ती जा रही है, तेल 100 रुपया लीटर हो गया, तो आदमी क्या करेगा।
हम्म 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 हम्म। तो आप कह रहे हैं कि यहाँ पर तेल 100 रुपये लीटर हो गया, मजदूरी बढ़ गई है, थारू समाज, यहाँ पर आप लोग एक आदिवासी जो समाज है, आपको यहाँ पर इस सरकार में कुछ लगता है काम हुआ है या दिक्कतें बढ़ी हैं?
बढ़ गई है, जी। काम तो होते रहता है थोड़ा बहुत, तो सभी सरकार में काम तो होते ही है सर।
हम्म हम्म हम्म
अब बस जो दिक्कतें रहे वो बता दिया हम सर। यही है कि जंगल वाले आदिवासी लोग हैं, अब जंगल में जाने नहीं देते हैं।
हम्म हम्म।
जंगल गाय भैंस से वो भी कहाँ ले जाएं चुगाने के लिए।
अच्छा, अब आपको जंगल में जाने का अधिकार ले लिया आपसे?
नहीं नहीं नहीं, अधिकार कोई नहीं हमारा है।
तो पहले तो जा पाते थे लोग, तो इस सरकार में रुका है, तो उससे क्या क्या दिक्कतें हो रही हैं?
वहाँ पहले जाते हैं, जाते, हाँ रुका पड़ा है। दिक्कत है कि अब जो हम लोग क्या करें, गरीब आदमी है, लकड़ी कुड़ी को ज़रूरत पड़ती है, घास फूस को ज़रूरत पड़ती है, सेठा डंडा को ज़रूरत पड़ती है।
हम्म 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 हम्म
तो हम तो जंगली आदमी हैं, जंगल के बीच में रह के और लकड़ी और सेठा डंडा ना पाए तो फिर क्या करेंगे।
हम्म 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 हम्म। तो आप तो इस बार अगर आप कह रहे हो, और लॉकडाउन जो लगा था, यहाँ पर लोग ज़्यादातर मजदूरी करने कहाँ जाते हैं?
जी। बस उधर पहाड़ तुम्हारे शिमला है और तुम्हारे कौन कौन उधर है, सब उधर है, सब लोग भागते हैं कमाने के लिए भागते हैं।
भागते हैं उधर, ठीक है।
हाँ
और यहाँ पर फिर लॉकडाउन के दौरान क्या दिक्कतें हुई, क्योंकि मजदूरी तो कई लोगों की रुक गई होगी जो बाहर जाते हैं।
जी हाँ, मजदूरी तो रुकी ही वहाँ।
हम्म
अब थोड़ा जाते हैं तो फिर कहा तो लॉकडाउन लग गया, फिर लोग भागने शुरू कर देते हैं।
हम्म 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 हम्म।
खर्चा की ज़रूरत से लिया पैसा सूद ब्याज भी, अब क्या करें, फिर उनको देना पड़ती है, दिक्कत पड़ती है।
तो लोग कैसे आए थे लॉकडाउन के दौरान? कई दिन चल के आना,
फिर क्या करें, मजबूरी अब करके थोड़ा बहुत करिए, अपने भागना पड़ा।
पैदल आए थे कई दिनों से?
पर और लोग बड़े दिक्कतें हुई। तुम्हारे इधर पानी आसो इतना गिरा, ये भीरा साइड में बेचारे पैदल आए palia से।
हम्म हम्म। तो इस बार आप लोग कहाँ, मतलब थारू समाज आपके हिसाब से कहाँ वोट देने की सोच रहा है?
अब सोच रहे हैं अब जो जहाँ 10 आदमी देंगे वो तो हम ही देंगे, वो क्या कहें।
लेकिन कहाँ सोच रहे हैं 10 आदमी?
<laughs> अब कहाँ सर बता दें हम।
अच्छा ठीक है, ठीक है, चलिए। नहीं, ये तो आपका अपना मत है। आइए बाबूजी, कर क्या नहीं है, क्या बना रहे हैं?
जल्लू ये रस्सी बट रही।
क्या बना रहे हैं? रस्सी बना रहे हैं।
ये रस्सी है सर, ये बैल बांधने के लिए।
आइए। अच्छा, आप रस्सी बना रहे हैं।
जी सर।
अच्छा, ये बैल बांधने की।
हाँ, बैल बांधने के लिए।
आपका नाम साहब?
बालक दास।
बालक दास जी।
जी।
अच्छा बालक दास जी, आप तो यहाँ कई कई सालों से रह रहे हैं मतलब।
अरे
हाँ, लमसम 50 साल हो गए सर। हाँ।
हमारे पिता उता दादे
तो
हाँ, पिता तो और आगे के हैं।
उदे सब यहीं गुजरे हैं।
हाँ।
यहाँ कितनी पीढ़ी पहले थारू समाज यहाँ पर आके बसा था, आपको पता है?
ये ज़्यादा तो सर नहीं पता है, ये दो तीन पीढ़ी तो मालूम है।
मालूम है, उससे पहले का नहीं पता।
जी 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 जी।
ठीक है। बालक दास जी, एक चीज़ बताइए, अभी ये जो आप तो बहुत सारे यहाँ सरकार आई गई, बहुत सारी देख ली हैं आपने, है ना?
हाँ हाँ जी जी जी।
तो ये सरकार कैसी रही है?
जी सरकार तो बढ़िया रही सर।
बढ़िया रही?
हाँ हाँ।
अच्छा, मोदी जी अच्छे थे?
अच्छे थे, वो तो ब्रह्मा के समान है सर।
योगी जी अच्छे थे? हाँ,
अरे वो तो ब्रह्मा के समान है सर।
मोदी जी ब्रह्मा के समान है।
अरे जी सर।
अच्छा, तो क्या किया वो थारू समाज के लिए, क्या किया? अच्छा,
ये हमारा सनातन धर्मों का रक्षा किए।
तो आप कह रहे हैं कि सनातन धर्म की रक्षा करी, इसलिए आप वोट दे रहे हैं मोदी जी को, योगी जी को इस बार।
जी जी।
ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम थारू समाज के अगले गांव में आ गए हैं, नाम रामनगर है। चाय की दुकान है यहाँ सामने, कुछ लोग बैठे हुए हैं, आइए इनसे बात करते हैं। साहब आपका नाम?
ये मेरा नाम रामरतन राणा है सर।
रामरतन जी।
जी सर।
रामरतन जी, आप क्या यहाँ पर क्या करते हैं?
सर वैसे तो हमारा कृषि का काम है और मैं क्षेत्र पंचायत सदस्य हूँ रामनगर का।
तो आप बीडीसी हैं?
जी। आप शायद दुधवा क्रॉस करके जब जंगल के लास्ट में आए होंगे तो एक पुल बनता हुआ मिलेगा आपको, पुलिया।
जी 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 जी।
तो ये 3 महीने से दिक्कतें इतनी ज़्यादा खड़ी हो गई हैं कि कहना मतलब अभी एक बीच में ही एक मरीज की मौत भी हुई थी, प्रसूता की, नॉर्मल डिलीवरी हुई थी यहाँ CHC केंद्र पे, और रात में अचानक उसकी तबीयत ख़राब हुई तो गाड़ी लेके गए तो गाड़ी बाईपास पे ही फंस गई पत्थर पे, करीब 2 घंटा वहाँ फंसी रही।
हम्म हम्म
उसके बाद में कुछ व्यवस्था की गई तो वो लेके गए तो रास्ते में ही दम तोड़ दिए थे। तो ये हालात थे।
हम्म हम्म।
अभी जब इलेक्शन नज़दीक आया तो इन्होंने क्या किया कि अपना JCB मंगा के रोड को थोड़ा हल्का गड्ढा उड्ढा था वो सही करा के चलने लगे, यानी कि प्रचार के लिए। अब वही उनको प्रचार के लिए आना है, वो 65 किलोमीटर वापस घूम के तो आएंगे नहीं।
यहाँ नौजवान कितना पढ़ पा रहे हैं, लड़के लड़कियां भी कितना पढ़ पा रही हैं, क्योंकि आप स्कूलों की क्या स्थितियां हैं और क्या 5 सालों में कुछ सुधार आया है?
अब सरकार की बात करें तो 5 सालों में सुधार की बात तो गुंजाइश है नहीं कहीं।
नहीं है।
यहाँ पर कोई भी ऐसा एक काम ऐसा नहीं दिखाई पड़ रहा है कि आपको शायद आप भी चल के आए हैं, आपको एक भी काम ऐसा नहीं दिखा हो कि विकास के नाम पे कुछ हुआ हो।
साहब आपका नाम?
रामनाथ।
रामनाथ जी। क्या करते हैं रामनाथ जी?
खेती करते हैं साहब।
खेती करते हैं। और कितनी ज़मीन है हमारे पास?
ज़मीन तो बहुत कम है, 7 बीघा ज़मीन है।
अच्छा, तो बच्चा लोग कितना है?
बच्चे 3 हैं।
3 हैं। तो वो लोग क्या कर रहे हैं अभी?
इसी कमान चले जाते हैं बाहर मजदूरी।
मजदूरी कर रहे हैं? मजदूरी, ठीक है। तो अभी आपको ये आप बता रहे थे, अभी यहाँ पर जयपाल जी भी बैठे थे, वो आवारा पशुओं के बारे में बता रहे थे, कितना तंग है आप लोग?
हाँ, पशु बहुत परेशान है।
अच्छा,
अब रात दिन खेते में पड़े रहो।
तो सरकार कुछ किए है ना आवारा पशुओं के लिए?
अब पशुओं के लिए तो जब तक जोगी रहेंगे तब तक तो जहर हाल रहेगा, और दूसरा कोई भैया आपसे निकल जाए तो देखो क्या करते हैं।
अच्छा अच्छा, तो इस बार क्या आप उम्मीद कर रहे हैं कि कोई दूसरा आएगा ताकि ये आवारा पशु हाँ,
हाँ, उम्मीद तो करे हैं।
उम्मीद कर रहे हैं। तो किस तरफ देख रहे हैं, क्योंकि बाकी पार्टियों में साइकिल है, हाथ है, हाथी है,
हाँ, ये साइकिल ज़्यादा जोर सुन रहे हैं साइकिल।
साइकिल के ज़्यादा जोर सुन रहे हैं। अच्छा, हमारे पीछे साइकिल का एक वो स्टिकर भी लगा हुआ है, लेकिन ये किसी चीज़ का संकेत नहीं है, क्योंकि आपको हर गांव मतलब कई जगह साइकिल, कमल सबके नज़र आ जाएंगे। साहब आपका नाम?
मेरा नाम राजा राम मानक है।
राजा राम साहब, आप कहाँ से हैं?
मैं palia कले से हूँ जी,
अच्छा, तो आप palia से हैं, यहाँ से नहीं है वैसे।
यहाँ से नहीं।
ठीक है, तो आप यहाँ पर क्या काम करते हैं, या मतलब किस काम से, मतलब काम से आते हैं या?
मेरा है बचत खाता भी है, कभी कभी मेंटेन करने आ जाता हूँ यहीं पर जी।
अच्छा अच्छा, ठीक है। तो अच्छा चलिए आप बताइए, आप यहाँ पर आते हैं, आप कह रहे हैं बीच बीच में आते रहते हैं, आपका यहाँ काम पड़ता है। थारू समाज के यहाँ पर तो हम पूछ रहे हैं कि इनका क्या मतलब इस बार मत को लेकर है, आवारा पशु बताए, लेकिन आप तो palia शहर में रह रहे हैं तो वहाँ तो आवारा पशुओं का मुद्दा इतना बड़ा नहीं है, लेकिन बाकी क्या मुद्दे हैं इस बार चुनाव में?
नहीं, आवारा पशुओं का तो मुद्दा तो सभी जगह है जी।
शहरों में भी है।
बाकी हमारा क्षेत्र जो है, ये भी क्षेत्र समझिए, ये हमारे क्षेत्र है, गन्ना बाहुल क्षेत्र है। मिल मालिक इतना बेईमान हो चुका है कि उसने साल भर से पेमेंट नहीं दिया। एक साल का पेमेंट पुराना हो चुका, नए साल का तो एक पैसा नहीं दिया। नए इस सीजन का 3-4 महीने मिल चलते हो गया, और पुराने का तो अभी निपटा रहा वो। और ऐसी उम्मीद करते हैं कि इस साल का पेमेंट वो फिर अगले साल ही देगा।
नहीं तो फिर ये तो योगी जी तो कहा था कि 14 दिन में पेमेंट करवाएंगे मिलों की।
योगी जी ने तो कहा था, अपने पेपर में निकालते हैं कि मैंने तो पूरा पेमेंट 70% करा दिया है, 80% करा दिया है। और हमारे मिल चालू होने से पहले कुछ लोग सिख काश्तकार या अन्य काश्तकार हम लोग भी बैठे थे धरने पर, तो उसमें DM सब लिख के दे गए थे कि आपका 14-15 दिन में पेमेंट हो जाएगा। उसमें से एक पैसे का पेमेंट नहीं है। वो अपने हिसाब से बजाज चीनी मिल वाला अपना हिसाब से पेमेंट करता है।
तो एक चीज़ बताएं, अभी अगर आपका बिल्कुल पेमेंट नहीं हुआ है तो इस बार मतलब आप कह रहे हैं आवारा पशु का दिक्कत है, पेमेंट का दिक्कत है, तो इस बार अभी क्या, क्योंकि पिछली बार तो यहाँ से रोमी साहनी जी बीजेपी से जीते थे, इस बार भी आपको लग रहा है वो जीतेंगे या कुछ बदलाव आएगा?
नहीं जीतेंगे तो नहीं, उम्मीद तो नहीं है।
नहीं है।
हाँ, उम्मीद तो साइकिल की है।
तो क्या उम्मीद है? साइकिल की। ये आप भी किसान हैं, गन्ना धान उगा, गन्ना और गेहूं और धान उगा रहे हैं, है ना? तो यहाँ पर किस तरह का आपको रेट मिल रहा है यहाँ पर?
राय तो यहाँ के बनिया लोग अपनों मन को लेते हैं।
हाँ। मंडी है यहाँ, सरकारी मंडी है?
हाँ, सरकारी मंडी कहाँ है?
नहीं है। नहीं, आगे है, palia है, तो आप लोग वहाँ नहीं जा पाते हैं?
palia है। वहाँ ना जाते हैं। अब वहाँ जाते ट्रैक्टर ट्राली दूसरे ने कराओ तो वो हाँ उसका खर्चा ज़्यादा हो जाता।
अच्छा, तो उसका खर्चा ज़्यादा हो जाता है। एक बहुत बड़ा किसान आंदोलन हुआ था दिल्ली की सरहदों पर, आपको पता होगा, यहाँ से भी कुछ किसान गए थे, है ना?
हाँ हाँ।
तो उस किसान आंदोलन के दौरान यहाँ पर एक खबर आई थी, एक वीडियो फैली थी, पता नहीं आपने देखी कि नहीं, जिस पर एक बोला जा रहा है बीजेपी के मंत्री हैं, उनके बेटे गाड़ी जो है किसानों के ऊपर रौंद दी थी। आपने देखी थी वो?
रोन हाँ, सुने तो हैं जब, अब देखे तो नहीं हैं।
आप सुने थे उसके बारे में? देखे नहीं हैं। ठीक है, आप बताइए, आप लोग भी किसान हैं, आपको कैसा लगता है जब इस तरह की चीज़ सामने आती है कि किसानों के ऊपर गाड़ी चला दी या?
अरे क्या अच्छा है, कुछ ना है, बुरा ही लागत है।
हम्म हम्म
अरे किसी इंसान के दबाए जाना कोई ठीक बात थोड़ी है।
हम्म टेनी जो गाड़ी चलाए थे, जिनके बेटे को बोला जा रहा है, टेनी के लड़के को बोला जा रहा है उन्होंने गाड़ी चलाई, उसकी तो जमानत हो गई अभी, उसका कुछ असर होगा चुनाव में?
यानी का लड़का, हाँ हाँ, जमानत का ये बीजेपी पर बहुत फर्क पड़ेगा और सपा को उसका फ़ायदा मिलेगा।
अच्छा, तो लोग नाराज़ हैं इसका मतलब।
बिल्कुल नाराज़ हैं।
जैसे छोटे किसान हैं और वहाँ पर लड़का लोग आपका मजदूरी कर रहा है, आपको लगता है कि मजदूरों के लिए या किसानों के लिए सरकार ने कुछ किया है?
का करी, कुछ ना।
नहीं किया।
हाँ, अब ये वैसे अपने घर आ जाते हैं, फिर बाहर चले जाते कमान। सरकार का करी, कछु ना, नौकरी वोकरी देते ना।
नहीं दी नौकरी इस बार।
हाँ,
ठीक है। तो अब आप क्या इस सरकार से क्या आप खुश थे? आपको लग रहा है ये सरकार वापस आनी चाहिए? इस बार आप बदलाव के लिए वोट करेंगे? कहाँ कैसे सोच
अब किस विचार तो यह है बदलाव के लिए।
बदलाव सोच रहे हैं, तो किसको लाएंगे बदलाव में?
जी। अब तो हमारे क्षेत्र में ज़्यादातर साइकिल साइकिल चिल्लाते हैं।
साइकिल साइकिल चिल्लाते हैं।
हाँ,
ठीक। तो ये योगी जी कहते थे कि भाई हम तो मजदूरों के लिए बहुत सोचते हैं, इतनी नौकरियां दी, 5 किलो राशन दे रहे हैं सबको, तो उससे खुश नहीं है आप? 5 किलो भी कह रहे हैं राशन भी मुफ्त कर दिया आप।
तो कहते हैं राशन तो देते हैं, लेकिन हमरो ही राशन बहुत कम में लेते, वह हमें दे देते। <laughs>
वह इनकी खरीद कम कम दाम में करते हैं।
बहुत कम।
बहुत कम में आपका खरीद रहे हैं।
हाँ।